हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का CTH EDUCATION में। आज हम लोग बात कर रहे हैं मई 2020 करंट अफेयर्स का। मई माह से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स बन सकते हैं उसे हम लोग इस वीडियो में कवर करने का प्रयास करेंगे। इसमें देखेंगे हम लोग टॉप 50 करंट अफेयर्स जो मई महीने से संबंधित हैं। तो ये शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक प्रत्येक वर्ष किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है? इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा प्रत्येक वर्ष विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक जारी किया जाता है और 2020 में भारत का स्थान 142 है, जबकि 2019 में इसका स्थान 140 था। तो दो स्थान की गिरावट हुई है भारत की रैंकिंग में विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोरोना किलर 100 क्या है? और कोरोना किलर 100 एक सैनिटाइजर ड्रोन है जिसके द्वारा 450 फीट ऊंचाई तक की बिल्डिंग को आसानी से सैनिटाइज किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 3 मई 2020 को विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग का कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया है? तो इसका 50वां स्थापना दिवस मनाया गया है और 50वां स्थापना दिवस पे एक कोविड कथा भी लॉन्च की गई है। कोविड कथा लॉन्च की गई है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिरामल फाउंडेशन के सहयोग से किसने सुरक्षित दादा दादी एवं नाना नानी अभियान प्रारंभ किया है? तो कोविड नाइन्टीन महामारी में बुजुर्ग व्यक्तियों की सुरक्षा के लिए नीति आयोग के द्वारा दादा दादी एवं नाना नानी अभियान का प्रारंभ किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेलीकॉप्टर मनी का तात्पर्य है, हेलीकॉप्टर मनी से आप क्या समझते हैं? तो हेलीकॉप्टर मनी का तात्पर्य होता है हेलीकॉप्टर द्वारा आसमान से पैसे गिराना, जिसके द्वारा संघर्षरत अर्थव्यवस्था को फिर से गति दिया जा सके। ये अमेरिका में सबसे पहले फ्रीडमैन के द्वारा इस शब्द को दिया गया था। तो इसका right answer A and B both हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 7 मई 2020 को रविंद्रनाथ टैगोर की कौन सी जयंती मनाई गई है? रविंद्रनाथ टैगोर की एक सौ उनसठवीं जयंती 2020 में मनाई गई है। रविंद्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है 1913 में गीतांजलि के लिए और 1915 में ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा इन्हें नाइटहुड की उपाधि दी गई थी, नाइटहुड, जिसे 1919 में 13 अप्रैल 1919 को जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में इन्होंने नाइटहुड की उपाधि को लौटा दी थी। और महात्मा गांधी को सबसे पहले रविंद्रनाथ टैगोर ने ही महात्मा कहा था। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन बनता है रविंद्रनाथ टैगोर जी के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 9 मई 2020 को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस किस थीम के साथ मनाया गया है? इसका राइट आंसर ये हो जाएगा, पक्षी हमारी दुनिया को जोड़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेड कप हार्ट अवार्ड जीतने वाला प्रथम भारतीय खिलाड़ी कौन है? इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, सानिया मिर्जा को हाल ही में फेड कप हार्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उमंग ऐप में यू का मतलब क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यूनिफाइड। उमंग का फुल फॉर्म होता है यू हो जाएगा unified mobile application for new age governance, इसका फुल फॉर्म होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस 2020 की थीम क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, परिवार और जलवायु संबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, हाल ही में इराक के नए प्रधानमंत्री कौन चुने गए हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, मुस्तफ़ा अल कादिमी को इराक के नए प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तक the life of Kargil hero के लेखक कौन है? इसके आंसर हो जाएगा डी, बी और सी दोनों, Neha Dwivedi and B N Thapar. Next question है, किस देश में रविंद्रनाथ टैगोर की एक सौ उनसठवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में तेल अवीव सड़क का नाम बदल के टैगोर स्ट्रीट कर दिया गया है? तो ऐसा किया गया है इजराइल में। इजराइल में रविंद्रनाथ टैगोर जी को सम्मानित करने के लिए एक तेल अवीव सड़क का नाम बदल करके टैगोर स्ट्रीट कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने हेतु भारत को वर्ल्ड बैंक ने कितनी राशि को सामाजिक सुरक्षा पैकेज देने की घोषणा की है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, एक बिलियन डॉलर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत को आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश्य से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत कितनी आर्थिक पैकेज की घोषणा की है? इसका राइट आंसर हो जाएगा 20 लाख करोड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने लगातार कितनी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ली है? तो ऐसा पांचवी बार इनका कार्यकाल शुरू हुआ है, जिन्होंने हाल ही में इजराइल के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 1100 साल पुराना अखंड बलुआ पत्थर का शिवलिंग किस देश में प्राप्त हुआ है? ऐसा वियतनाम में हुआ है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को फ्री करने वाला दुनिया का पहला देश कौन बन गया है? तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट को फ्री करने वाला पहला देश लग्जमबर्ग बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय को विश्व बैंक ने दक्षिण एशिया में जलवायु परिवर्तन और आपदा प्रबंधन के लिए नियुक्त किया गया है? तो आभास झा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने कोरोना मृतकों के परिजनों को चार लाख रुपए सहायता राशि के रूप में देने की घोषणा की है? ऐसा बिहार सरकार ने हाल ही में घोषणा की है कि कोरोना मृतकों के परिजनों को चार लाख रुपए सहायता राशि के रूप में दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, हाल ही में उड़ीसा के तट से टकराने वाला अम्फान तूफान का नाम किस देश के द्वारा दिया गया है? तो इसका राइट आंसर सी, थाईलैंड के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष हाल ही में डॉक्टर हर्षवर्धन को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में नाबार्ड के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, गोविंदा राजुलू चिंटला को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उनतीस मई 2020 को संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया, जिसका थीम है, इसका थीम आंसर बी हो जाएगा, women in peace keeping. Next question है, हाल ही में शराब वितरण के लिए ऑनलाइन वेब क्यू पोर्टल किस राज्य सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है? तो शराब को ऑनलाइन वितरण करने के लिए केरल सरकार ने वेब क्यू पोर्टल को लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेईस मई 2020 को किस थीम के साथ विश्व कछुआ दिवस मनाया गया? इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। विश्व कछुआ दिवस का थीम रखा गया है कछुआ के विषय पर ध्यान केंद्रित करना एवं ज्ञान बढ़ाना। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा, खेल को उद्योग का दर्जा देने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? इसका राइट आंसर डी, मिजोरम ऐसा राज्य है देश का जो खेल को उद्योग का दर्जा दिया हाल ही में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में खबरों में रही साइकिल गर्ल ज्योति कुमारी का संबंध बिहार के किस जिले से है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, दरभंगा से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ पर जहरीली गैस स्टायरिन के रिसाव के कारण तेरह लोगों की मृत्यु हो गई? तो आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में सात मई को स्टायरिन गैस के रिसाव के कारण तेरह लोगों की मृत्यु हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 2020 की थीम क्या है? राइट आंसर इसका हो जाएगा डी, हमारे समाधान प्रकृति में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में साई इंग बेन किस देश की राष्ट्रपति बनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, ताइवान की राष्ट्रपति, और ये दूसरी बार राष्ट्रपति बनी है ताई इंग बेन ताइवान की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताइवान के राष्ट्रपति साई इंग वेन की शपथ ग्रहण में बीजेपी सांसद ने भाग लिया, वो कौन है? तो मीनाक्षी लेखी जो दिल्ली से बीजेपी के सांसद हैं और राहुल कस्वां जो राजस्थान से बीजेपी के सांसद हैं, ये दोनों वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ताइवान के राष्ट्रपति साई इंग वेन की शपथ ग्रहण में भाग लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेसबुक ने किस न्यूज़पेपर के साथ मिलकर राइजिंग इंडिया कैंपेन की शुरुआत की है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, दैनिक जागरण के साथ मिलकर फेसबुक ने राइजिंग इंडिया कैंपेन की शुरुआत की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइजिंग इंडिया कैंपेन का नारा क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, जीतेगा भारत हारेगा कोरोना, इसका नारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण विदेशों में फंसे भारतीयों को वापस लाने हेतु वंदे भारत अभियान किसके द्वारा चलाया गया था? ऐसा भारतीय सेना के द्वारा चलाया गया था। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे शक्तिशाली AC electric engine W H G twelve का निर्माण बिहार के मधेपुरा में किस देशी कंपनी एल्स्टॉम द्वारा किया जा रहा है? ऐसा हुआ है सी आंसर हो जाएगा इसका फ्रांस की कंपनी के द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाँच मई 2020 को अफ्रीका स्वाइन फ्लू का मरीज भारत के किस राज्य में पाया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने पान मसाला पर एक साल तक प्रतिबंध लगा दिया है? तो झारखंड सरकार ने। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, झारखंड सरकार ने पान मसाला के उपयोग पर एक साल के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्यारह मई 2020 को किस देश की नौसेना ने अपने ही नौसेना के जहाज पर मिसाइल दाग दी? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, ईरान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की संसद ने कानून पास किया है कि आतंकवाद, जाति या धर्म विरोधी कंटेंट को ऑनलाइन पोर्टल से एक घंटे के अंदर में हटा लिया जाए? राइट आंसर हो जाएगा ए, रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, मई 2020 में किस महिला एथलीट ने एक साल में सबसे ज़्यादा कमाई करने का रिकॉर्ड बनाया? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, नाओमी ओसाका, जापान की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उनतीस मई 2020 को जारी रिपोर्ट में भारत का पीपीई किट के उत्पादन में कौन सा स्थान है? इसका स्थान दूसरा हो गया, चीन के बाद भारत का स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कैचअप ऐप के जरिए वीडियो कॉलिंग की सुविधा किस सोशल ऐप ने दी है? इसका राइट आंसर हो जाएगा फेसबुक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द इको बॉग पुस्तक के लेखक कौन है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जेके रोलिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीसी द्वारा जारी टेस्ट रैंकिंग में भारत का कौन सा स्थान है? इसका तृतीय स्थान मिला है, जबकि प्रथम स्थान पे ऑस्ट्रेलिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ ने फीफा के साथ मिलकर महिलाओं और बच्चों से संबंधित किस अभियान की शुरुआत की है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, सेफ होम अभियान की शुरुआत की है डब्ल्यू एच ओ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल की किस महिला वकील को न्यूयॉर्क संघीय अदालत में जज नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, सरिता कोमाती रेड्डी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान में पाकिस्तानी एयरफोर्स के पहले हिंदू पायलट कौन बने हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, राहुल देव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की कंपनी ने कोविड नाइन्टीन के चलते 3500 कर्मचारियों को नौकरी से निकाल दिया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, ऊबर ने अपने 3500 कर्मचारियों को कोविड नाइन्टीन के चलते नौकरी से बाहर निकाल दिया है। नेक्स्ट है, लास्ट क्वेश्चन है, 31 मई 2020 को जारी सरकारी रिपोर्ट के अनुसार भारत में एफडीआई किस देश से सबसे ज़्यादा आया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, सिंगापुर से सबसे ज़्यादा भारत में एफडीआई आया है। तो ये हो गया आपका टॉप 50 क्वेश्चन जो मई महीने से संबंधित है। ये वीडियो कैसा आपको लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।